आज के दिन India vix हमारे लिए मल्टीपल सिग्नल और मल्टीपल अपॉर्चुनिटी लेके आ रहा है, पर उससे पहले हमें यह समझना पड़ेगा कि India vix का मतलब क्या होता है, उसे कैसे यूज किया जाता है और उसका इंडिकेशन करता क्या है। अगर अभी से पहले आपने India vix के ऊपर एक भी वीडियो नहीं देखा और आप India vix के बारे में कुछ भी नहीं जानते, उसके बावजूद भी बेफिक्र हो जाइए। आज के वीडियो में आपको India vix के बारे में सब कुछ समझ आ जाएगा, बेस से लेके एडवांस लेवल तक। तो इस वीडियो को लाइक अभी से ही कर दीजिएगा और सेव कर लीजिएगा, क्योंकि ये एक ऐसा वीडियो है जिसे आपको फ्यूचर में जाके भी रेफर करना पड़ेगा, क्योंकि एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट को हम समझने वाले हैं। सबसे पहले तो आप एक बहुत बड़ा मिसकंसेप्शन हटा दीजिए। काफी लोगों को यह लगता है कि India vix आपको मार्केट के डायरेक्शन का बताता है कि कौन से डायरेक्शन में मार्केट का मूव आ सकता है। बिल्कुल भी नहीं। India vix सिर्फ और सिर्फ आपको वॉलेटिलिटी यानी कि जो डायरेक्शन आएगा उसकी इंटेंसिटी कितना होगा वो बताने की कोशिश करेगा। ये नहीं बताएगा कि मार्केट ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा, पर यह बताएगा कि जिस भी डायरेक्शन में जाए वो कितना ऊपर या कितना नीचे किसी भी पर्टिकुलर होराइजन में कितना जा सकता है। सिर्फ ये आपको पता चलता है India vix से। साथ ही साथ India vix की कैलकुलेशन कैसे होती है वो समझाने के लिए मैं आपको लेके चलता हूं स्क्रीन के ऊपर। बहुत सिंपल तरीके से आप वीक की रेंज, मंथ की रेंज और पूरे साल की रेंज निकाल पाओगे इस India vix की मदद से। तो चलिए अब हम आ चुके हैं स्क्रीन के ऊपर। देखिए अभी सबसे पहले मैं आपको एक बार कैलकुलेशन बता देता हूं। ये मैंने कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे India vix के रिलेटेड जो यहां पे आपके लिए मेंशन कर दिए हैं। अभी फॉर एग्जांपल India vix चल रहा है 10.2 का, आप यहां पे चेकआउट कर सकते हो 10.24 का चल रहा है India vix. मतलब क्या हुआ? मतलब ये हुआ कि पूरे साल में निफ्टी, निफ्टी की रेंज क्या है आज के दिन 19680 है निफ्टी की वैल्यू। उसे अगर हम India vix से मल्टीप्लाई कर दे, जो चल रहा है हमारे पास 2425, डिवाइड कर दे 100 से, क्योंकि हमें परसेंटेज में बात करनी है, तो पूरे साल में निफ्टी या तो 2000 पॉइंट बढ़ सकता है या फिर 2000 पॉइंट टूट सकता है। ये हमें India vix ने बता दिया है। 2000 पॉइंट का मतलब क्या हुआ? मतलब ये हुआ कि जहां पे मार्केट आज के दिन खड़ा है उससे बढ़ते बढ़ते ऑलमोस्ट मार्केट 21,700 तक पहुंच सकता है। ये हो गई है मार्केट की हाई रेंज। अगर हम लोअर रेंज की बात करें तो यहां पे हमारे लिए निकल के आ जाएगी 19680 माइनस 2000, यानी कि लोअर रेंज हो गई है 17,680। तो ये मार्केट की पूरी एक साल की रेंज आपको India vix ने बता दी। अब अगर आप ये पता करना चाहते हो कि एक महीने में मार्केट कितना बढ़ या कितना टूट सकता है, इंटेंसिटी कितनी हो सकती है, क्या रेंज हो सकती है मार्केट की, तो उसके लिए आपको सबसे पहले साल में 12 महीने होते हैं, उसका आपको स्क्वायर रूट निकालना पड़ेगा और आपके सामने आ जाएगा फिगर 3.46 का। 3.46 के फिगर को आपको जो अभी India vix चल रहा है उससे डिवाइड करना पड़ेगा, मतलब 10.24 डिवाइड बाय 3.46, यानी कि एक महीने में मार्केट 2.9% या तो बढ़ सकता है या फिर रिड्यूस हो सकता है। मतलब ये कि मार्केट एक महीने में 19,680 मल्टीप्लाई बाय 2.9 डिवाइड बाय 100, यानी कि एक महीने में मार्केट या तो 570 पॉइंट्स बढ़ सकता है या फिर 570 पॉइंट रिड्यूस हो सकता है। ये आपको मिल गई है मार्केट की एक महीने की रेंज।
यही आपको बताता है India VIX और इंडिकेट करता है। अब सपोज करते हैं आप सिर्फ और सिर्फ एक वीक की रेंज निकालना चाहते हो तो आप कैसे निकालोगे? 52, क्योंकि पूरे साल में होते हैं 52 वीक्स, उसका आप अंडर रूट निकाल दोगे तो आपका फिगर आता है 7.2 का। अभी vix क्या चल रहा है? 10.24 डिवाइड बाय 7.2, यानी कि 1.42% या तो मार्केट एक वीक में बढ़ सकता है या फिर मार्केट एक वीक में टूट सकता है। इसको अगर हम मल्टीप्लाई कर देते हैं 19,680 से, डिवाइड कर देते हैं 100 से, क्योंकि हम परसेंटेज निकाल रहे हैं, तो एक हफ्ते में मार्केट या तो 280 पॉइंट बढ़ सकता है या फिर 280 पॉइंट रिड्यूस हो सकता है। ये आपको India VIX ने बता दिया। आई होप India VIX आप वीकली बेसिस, मंथली बेसिस और साल में कैसे यूज कर सकते हैं वो आपको समझ आ गया है। अब आपको यह समझना है कि आज के दिन मार्केट में दो बड़ी अपॉर्चुनिटीज दे रहा है vix, उसे समझते हैं। पहले एक पॉइंट को, इस टेबल को आप ध्यान रखिएगा, जब भी vix 24 के ऊपर चले जाता है तो वो ऑप्शन राइटिंग के लिए, ऑप्शन के प्रीमियम ईट करने के लिए काफी अच्छी रेंज हो जाती है। इस पॉइंट का ध्यान रखिएगा। 14 से 24 के बीच में सेंसिबल स्ट्रैटेजीज यूज करने का समय होता है। अगर आपके पास ऑप्शन सेलिंग की अच्छी स्ट्रैटेजीज है आप पैसा कमा पाओगे। पर जब भी vix 14 के नीचे जा रहा है, अगर आप ऑप्शन सेलिंग कर रहे हो तो एक्स्ट्रा संभल के करना होता है, क्योंकि यहां पे मार्केट की रेंज बहुत छोटी होती है। और अगर आप ऑप्शन बायर हो, ये आपके लिए गोल्ड माइन है। अगर आप डायरेक्ट फ्यूचर्स में काम करना चाहते हो तो जब भी vix 14 के नीचे हो, ये आपके लिए एक बड़ी अपॉर्चुनिटी लेके आता है। मतलब अगर आपको ऐसे मार्केट में जहां पे vix 10 चल रहा हो, ऑप्शन बाइंग करने की इच्छा है ना, तो एक बार को अगर कभी भी इच्छा होती है तो कर सकते हो आप। साथ ही साथ यहां पे आपको हीरो जीरो खेलना है। जब vix आपका 14 के नीचे है वही समय होता है, जब vix बहुत ज्यादा होता है उस समय ऐसे काम नहीं किए जाते यूजुअली। आई होप आप समझ गए हो कि मैंने आपको क्या बताने की कोशिश करी है। साथ ही साथ मार्केट हमेशा दो फेजेस में चलता है, एक होता है एक्सपेंशन, फिर होता है कॉन्ट्रैक्शन। हर एक phase of expansion followed by होता है कॉन्ट्रैक्शन से, और हर कॉन्ट्रैक्शन के बाद आता है एक्सपेंशन। मतलब ये कि मार्केट हमेशा एक रेंज में चलता रहता है। इसका मतलब ये हुआ कि मार्केट में जो जो चीजें हैं, फॉर एग्जांपल India VIX भी है, तो यहां पे India VIX एक्सपैंड हुई, फिर यहां पे नीचे से रेंज में आके रुक गई, फिर एक्सपैंड हुई, फिर रुक गई, फिर नीचे की साइड एक्सपैंड हुई, फिर यहां पे आके रुक गई है। मतलब अभी जो यहां पे आपको India VIX बहुत ज्यादा कॉन्ट्रैक्टेड लग रही है, हो सकता है कि बहुत जल्दी आने वाले 2 से 3 महीने में यहां पे आपको एक्सपेंशन भी देखने को मिले, जो आपको एक बहुत अच्छी ऑप्शन सेलिंग की अपॉर्चुनिटी भी सामने लाके रख सकता है। पर जिस समय एक्सपैंड कर रहा हो मार्केट, उस समय थोड़ा सा आपको ऑप्शन में काम सोच समझ के करना चाहिए। पर एक बार जब भी एक्सपैंड हो जाता है, specially on the positive side, positive side की मैं बात इसलिए कर रहा हूं क्योंकि अभी लाइफ टाइम अगर हम पिछले 10 साल, 20 साल, 25 साल के vix की बात करें तो उसके one of the lowest level पे आज के दिन हम यहाँ पे चल रहे हैं। तो जब हम एकदम लोएस्ट लेवल पे चल रहे हैं, मैंने वीकली बेसिस का आपको चार्ट लगा दिया है, बल्कि मैं आपके एक बार मंथली चार्ट भी लगा देता हूं vix का। मंथली चार्ट को अगर आप चेकआउट करोगे vix का, तो ये वन ऑफ द अपनी लोएस्ट रेंज जो इसका 8.6 हो जाता है एकदम लो, उसके बहुत पास है। तो यहां पे एक्सपैंड करने की ऑन द पॉजिटिव साइड काफी ज्यादा चांसेस है, और जब ये एक्सपैंड करता है उस समय आपको थोड़ा सा सोच समझ के काम करना होता है। ऑप्शन बाइंग जब तक vix 14 के नीचे अच्छी अपॉर्चुनिटीज देगा, एक बार एक्सपैंड हो जाएगा तो बड़ी ऑप्शन सेलिंग की अपॉर्चुनिटीज भी आपको मिलती रहेगी। आई होप आपको इस India VIX के कंसेप्ट में मजा आया होगा। अगर मजा आया है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट करके मुझे बता दीजिएगा कि इस तरीके के एजुकेशन वीडियोस भी आपको पसंद आते हैं, ताकि मैं भी ऐसे और वीडियो आपके लिए बना सकूं। Happy learning and I will see you very soon.